नमस्कार, आप सभी का बहुत स्वागत है। मैं हूं शिवम। आज बहस और बातचीत इस बात को लेकर हो रही है पूरे देश में कि जो पांच राज्यों के चुनाव नतीजे आए हैं उसका दूरगामी असर क्या होगा। सबकी नजर अलग-अलग राज्यों के विश्लेषण पर है। मैं इस कार्यक्रम में मध्य प्रदेश की बात करना चाहूंगा क्योंकि मध्य प्रदेश को लेकर यह कहा जा रहा था कि 18-20 साल से लगातार एक ही पार्टी की सरकार है और यहां पर सरकार बदलनी चाहिए। लेकिन इस बार मध्य प्रदेश की जनता ने जिस तरह का मैंडेट बीजेपी को दिया है वो चौंकाने वाला है, क्योंकि 160 से ज्यादा सीटें बीजेपी ने जीती हैं और ये ये बताता है कि किस कदर बीजेपी ने यहां पर जमीनी रणनीति बनाई थी। मैं अपने कार्यक्रम में आपको पांच कारण बताने जा रहा हूं जिन कारणों से आप ये समझ पाए, और ये बहुत जरूरी कारण है क्योंकि यही तय करेंगे कि 24 में कांग्रेस यहां पर भारतीय जनता पार्टी से मुकाबला कर पाती है या फिर सफाया हो जाता है। क्योंकि इन, इन राज्यों में जहां पर चुनाव था करीब तिरासी सीटें हैं लोकसभा की और इन सीटों में से अभी मौजूदा वक्त में करीब पांच या छह सीटें कांग्रेस के पास हैं। तो आंकड़ों में बहुत ज़्यादा नुकसान कांग्रेस को उस तरह से नहीं हुआ, लेकिन आगामी चुनाव में अगर आप देखें यानी 2024 के चुनाव में इन नतीजों का बड़ा असर होगा। तो मैं पांच कारण आपको बताने वाला हूं अपने इस कार्यक्रम में जिसकी वजह से ये राज्य यानी मध्य प्रदेश कांग्रेस हार गई। आपको याद होगा जब 2018 में यहां पर विधानसभा चुनाव हुए थे मध्य प्रदेश में, तो 114 सीटें कांग्रेस के खाते में गई थी और 109 सीटें भारतीय जनता पार्टी ने जीती थी। पहले कांग्रेस ने सरकार बनाई थी, आपको पता है, लेकिन 20 महीने बाद सिंधिया की बगावत के बाद सरकार कांग्रेस की गिर गई। उसके बाद एक बार फिर से बीजेपी की सरकार बनी। इस बार के विधानसभा चुनाव में यह माना जा रहा था कि कांग्रेस ही मान के चल रही थी कि कांटे की टक्कर होगी और कांग्रेस यहां पर सरकार बना लेगी, बीजेपी पिछड़ जाएगी, ऐसा माना जा रहा था क्योंकि कांग्रेस को ही लग रहा था कि एंटी इनकम्बेंसी है, उनकी तैयारी अच्छी है, उनके पास नेता है। लेकिन दोस्तों 30 विधानसभा सीटों पर हुए चुनाव के नतीजे ये बताते हैं कि कांग्रेस के लिए अभी दिल्ली दूर है और इतना आसान नहीं है। एग्जिट पोल भी जब हम देख रहे थे तो अलग-अलग एजेंसियों के अलग-अलग एग्जिट पोल थे, ये लग रहा था कि बड़ा कांटे का मुकाबला, लेकिन आ, कुछ एग्जिट पोल में बीजेपी इतनी बढ़त हासिल कर रही थी। तो आखिर क्या कारण रहे मध्य प्रदेश में, क्या वजह रही जिसकी वजह से कांग्रेस मजबूत होते हुए भी हार गई? तो ये पांच फैक्टर है। पहला फैक्टर बहुत ध्यान से सुनिएगा, कांग्रेस पार्टी में सवर्ण नेताओं का दबदबा है, ये पहला कारण, और इसकी वजह से कांग्रेस कमजोर हुई। कैसी? कांग्रेस ने इस बार भी चुनाव में कमलनाथ को जिम्मेदारी दी। कमलनाथ पूरी तरह से पूरे राज्य में छाए रहे। अब से पहले भी जब जब राज्य में कांग्रेस की सरकार बनी, सत्ता की बागडोर सवर्ण नेताओं के हाथ में रही है, चाहे वो अर्जुन सिंह हो, चाहे वो दिग्विजय सिंह हो और चाहे वो कमलनाथ। तीनों का ताल्लुक पिछड़ी जातियों से नहीं है। और ऐसे समय में जब नेता पिछड़ी जातियों की बात कर रहे हैं, हाईकमान के कांग्रेस पार्टी, पिछड़ी जाति का पहला मुख्यमंत्री बनाने का जो क्रेडिट है भारतीय जनता पार्टी को मिलता है। 2003 में उमा भारती ने यह पद संभाला था बीजेपी की तरफ से। शिवराज सिंह चौहान भी ओबीसी से ताल्लुक रखते हैं, तो आप ये भी एक फर्क समझ सकते हैं। साल उन्नीस सौ तिरानवे में कांग्रेस को सुभाष यादव को मुख्यमंत्री बनाने का मौका मिला था, जो ओबीसी समुदाय से आते थे, लेकिन उनकी जगह पर कांग्रेस ने दिग्विजय सिंह को मुख्यमंत्री बनाया, दिग्विजय सिंह को चुना।
क्योंकि उनकी हाईकमान के साथ सेटिंग अच्छी। मध्य प्रदेश में कांग्रेस 42 सालों तक सत्ता में रही है और इन 42 सालों में 20 साल ब्राह्मणों ने राज किया है, 18 साल ठाकुरों ने और 3 साल बनिया प्रकाश चंद्र सेठी के रूप में मुख्यमंत्री रहे। यानी 42 सालों तक कांग्रेस सत्ता में रही और हर बार सवर्ण सीएम रहा, इस बार भी वही था। एक अनुमान ये कहता है कि मध्य प्रदेश में सवर्णों की आबादी सिर्फ और सिर्फ 10% है, बाकी दलित हैं, आदिवासी हैं और ओबीसी हैं। राहुल गांधी ओबीसी की बात करते हैं लेकिन ओबीसी का चेहरा आगे नहीं करते। कमलनाथ और दिग्विजय सिंह जो अलग अलग ध्रुव हैं, ये भी एक कारण है। दूसरा कारण, हालिया चुनाव में मध्य प्रदेश में कांग्रेस पार्टी दिखाई भले न दे रही हो लेकिन ध्रुवों में बटी थी। पहले सिंधिया, कमलनाथ और दिग्विजय का खेमा था, तीन अलग अलग ध्रुव। सिंधिया के बीजेपी में जाने के बाद दो ध्रुव हो गए और इसके बाद कमलनाथ और दिग्विजय सिंह में पावर पुलिंग शुरू हो गई। देखने में ऐसा लग रहा था कि नहीं, टिकट बंटवारे को अगर आप गौर से देखें तो दोनों नेताओं के बीच मतभेदों की खबरें आई और इन लोगों ने भी सवर्णों को टिकट देने की ज्यादा उत्सुकता दिखाई। सोशल मीडिया पर एक वीडियो भी viral हुआ था जिसमें मध्य प्रदेश के राज्य प्रमुख कमलनाथ पार्टी कार्यकर्ताओं से ये कहते थे, कहते दिख रहे थे कि दिग्विजय सिंह और उनके बेटे जयवर्धन सिंह के कपड़े फाड़ दो। ये वीडियो viral हुआ था। हालांकि इसके बाद सफाई आई कांग्रेस की तरफ से। जयवर्धन सिंह भी कांग्रेस के टिकट पर अपनी पारंपरिक सीट राघौगढ़ से उम्मीदवार हैं, यानी चुनाव लड़ा था उन्होंने। कमलनाथ ने इस वीडियो में कई टिकटों के बंटवारे में दिग्विजय सिंह की भूमिका होने की बात कही थी और माना जा ये रहा था कि टिकटों के बंटवारे में दो ध्रुवों का खामियाजा कांग्रेस पार्टी को भुगतना पड़ा। यानी टिकट बंटवारे मेरिट के आधार पर नहीं हुए, पार्टी की नीतियों के आधार पर नहीं हुए। अब तीसरा कारण है सिंधिया की भूमिका। 2018 के विधानसभा चुनाव में ग्वालियर चंबल संभाग की कुल 34 में से 26 सीटें कांग्रेस के खाते में नहीं थी। जब कांग्रेस ने सरकार बनाई थी तब सिंधिया कांग्रेस में थे। लेकिन 2020 में जब सिंधिया अलग हो गए, कमलनाथ की सरकार गिराई उन्होंने, तो 22 विधायकों ने कांग्रेस और विधायकी से इस्तीफा दे दी, सरकार गिर गई। और इसके बाद इन सीटों पर जो उपचुनाव हुए उसमें 22 में से 16 लोग बीजेपी के टिकट से लड़े और जीत गए। तो यहां पर कांग्रेस की ऑटोमेटिक जमीन कमजोर हो गई और इस बार भी बीजेपी ने सिंधिया के इन सभी 16 वफादारों को टिकट दिया। सिंधिया 22 में से उन लोगों को भी टिकट दिलाने में कामयाब रहे जिन्हें उपचुनाव में हार मिली थी। यानी सिंधिया का दबदबा पार्टी में बना रहा, बीजेपी में बना रहा, नतीजा आपके सामने है। और इस बार भी इस इलाके में बीजेपी को बढ़त मिली, यानी कांग्रेस यहां पर अपना दबदबा बना नहीं पाई। एक और कारण है लाडली बहना योजना, जिसका बड़ा जिक्र हो रहा है। शिवराज सिंह की ये बड़ी लोकप्रिय योजनाओं में से एक है और ये सरकार लड़कियों के जन्म पर 1 लाख रुपए का चेक देती है लड़कियों की माताओं को, जिससे 18 साल की उम्र में पैसे मिलते हैं। गरीबों के घरों में किसी की मौत पर 5000 रुपए अंत्येष्टि के लिए भी शिवराज सरकार देती है। सरकार सामूहिक शादियां कराती है और खर्च भी खुद ही उठाती है।
ये भी शिवराज सरकार की योजना है। आदिवासी और दलितों के बीच सरकार की योजना बड़ी पॉपुलर हो गई और इस योजना का भी असर वोटिंग में रिफ्लेक्ट हुआ जो बाहर से दिखाई नहीं दिया। इसके अलावा शिवराज सरकार की लाडली बहन योजना की खासी चर्चा रही और इस योजना को बीजेपी की जीत में एक अहम किरदार के तौर पर देखा जा रहा है, बड़ा अहम किरदार इसका माना जा रहा है। और इस योजना के तहत मध्य प्रदेश में 23 से लेकर 60 साल तक के उम्र वाली एक करोड़ 25 लाख महिलाओं के खाते खोले गए, जिसमें प्रति महीने एक हजार रुपए की रकम सरकार की तरफ से, शिवराज सरकार की तरफ से ट्रांसफर करने की प्रक्रिया जो है वो चल रही है। वैसे तो योजना शुरू करने का जो ऐलान था वो मार्च महीने में किया गया था, लेकिन इसको पूरी करने में, अमल में लाने में, जमीन पर उतारने में करीब करीब तीन महीने का वक्त सरकार ने लिया। लेकिन ये योजना भी एक तरीके से गेम चेंजर साबित हुई शिवराज के लिए। इसी दौरान प्रदेश के शहरी और ग्रामीण अंचलों में महिलाओं को इसके बारे में बताया गया और फिर उनके बैंक खाते खोलने और योजना के लिए उनके पंजीकरण की प्रक्रिया भी शुरू की गई। ये सारी जो कवायदें थी ये कहीं ना कहीं सरकार को फायदा पहुंचाने वाली रही। आखिरी कारण, पांचवा कारण है शिवराज की लोकप्रियता। मामा के नाम से चर्चित है शिवराज सिंह चौहान, उनकी लोकप्रियता आप जानते हैं, मैं आंकड़े भी कुछ आपको बता देता हूं। बीजेपी ने उन्हें मुख्यमंत्री का चेहरा घोषित नहीं किया था, लेकिन पूरे चुनाव प्रचार का जिम्मा उन्होंने अपने कंधों पर उठाया। ये मोदी की रणनीति थी कि मामा को थोड़ा कमजोर किया जाए, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। शिवराज सिंह चौहान की छवि एक उदार नेता की है, वो हैं भी, साथ ही जनता में उनके कनेक्ट की कला भी उन्हें पूरे एमपी में बड़ा पॉपुलर करती है। कमलनाथ में ये कला शायद नहीं। बीजेपी को जीत दिलाने में आदिवासी और पिछड़ी जातियों के वोटों की बड़ी अहम भूमिका रही। इस बार शिवराज सिंह चौहान खुद किरार जाति से हैं, जो मध्य प्रदेश में ओबीसी कैटेगरी में है। मैंने जिससे बात शुरू की थी, ओबीसी कैटेगरी। बीजेपी ने पहली बार किसी पिछड़ी जाति के व्यक्ति को प्रदेश का मुख्यमंत्री बनाया था उमा भारती के रूप में, और तब से मध्य प्रदेश की कमान जो है वो ओबीसी के हाथ। 8 दिसंबर 2003 से पहले मध्य प्रदेश के सारे मुख्यमंत्री सवर्ण बने थे, जो मैंने शुरू में बताया। बीजेपी को इसका फायदा मिला। मध्य प्रदेश कांग्रेस में आज की तारीख में या पहले भी कोई ओबीसी का बड़ा नेता नहीं बन पाया। ये सवाल मैं आपसे भी पूछता हूं, राहुल गांधी से भी पूछता हूं, राहुल गांधी ने ये क्यों नहीं किया? 2008 में राजनीतिक विज्ञान के जानकार जो है उनका एक रिसर्च पेपर आया था और इस रिसर्च में उन्होंने मध्य प्रदेश के आदिवासी इलाकों में आरएसएस की भूमिका पर एक, एक थ्योरी दी थी, एक, एक बड़ा डिटेल्ड उन्होंने एनालिसिस किया था और उसमें उन्होंने ये कहा था कि आदिवासी इलाकों में जमीनी स्तर पर आरएसएस ने अपने पैर बड़े गहराई तक जमाए हुए हैं, जमीनी स्तर पर, रूट लेवल। तारिक और रोनाल्ड नाम के रिसर्चर थे, उनके रिसर्च रिपोर्ट में ये कहा गया कि इसमें न केवल आरएसएस की लोकप्रियता बढ़ी इस इलाके में, बल्कि हिंदू पहचान को भी काफी बढ़ावा मिला, हिंदू पहचान भी काफी बढ़ी। पिछले तीन चुनावों में बीजेपी आदिवासी इलाकों में बड़ी जीत हासिल करने में कामयाब रही।
शिवराज सिंह चौहान के जो राजनीतिक जीवन को अगर आप देखें तो उसकी शुरुआत भी अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद से हुई, जब शुरुआती दौर में वो पॉलिटिक्स में नए नए थे। अठासी में भारतीय जनता युवा मोर्चा के वो अध्यक्ष बने। नब्बे में पहली बार भारतीय जनता पार्टी ने चौहान को बुधनी से चुनावी मैदान में उतारा और यहाँ से इस पूरे इलाके में उन्होंने पदयात्रा की और पहला ही चुनाव जीतने में चौहान कामयाब रहे। तब उनकी उम्र महज इकतीस वर्ष की थी, बहुत यंग थे उस जमाने में। उन्नीस सौ इक्यानवे में दसवीं लोकसभा के लिए भी आम चुनाव हुए और इस चुनाव में अटल बिहारी वाजपेयी दो जगह से खड़े हुए थे, एक उत्तर प्रदेश के लखनऊ में वो इलेक्शन लड़ रहे थे और दूसरा वो मध्य प्रदेश के विदिशा से चुनाव लड़ रहे थे। इन दोनों ही जगह पर वाजपेयी को जीत मिली थी, दोनों ही चुनाव वो जीत गए थे। उन्होंने अपनी सांसदी के लिए लखनऊ को चुना, विदिशा को छोड़ दिया और सुंदरलाल पटवा ने विदिशा के उपचुनाव में शिवराज सिंह चौहान को पार्टी का प्रत्याशी बना दिया और वो पहली बार उस चुनाव में जीतकर लोकसभा भी पहुंच गए। तो ये पूरा जो एक गणित है, ये पांच जो कारण मैंने आपको बताए हैं, इसको थोड़ा समझने की जरूरत, जिसमें सबसे महत्वपूर्ण कारण यह है ओबीसी। मध्य प्रदेश में ओबीसी, दलित और आदिवासी जातियों को आप खारिज नहीं कर सकते। कांग्रेस जो लगातार ओबीसी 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 कार्ड खेलती रही, जातियों की बात करती रही, लेकिन वो ये बारीक फर्क नहीं समझ पाई कि मध्य प्रदेश की पॉलिटिक्स में ये कितना निर्णायक है और बीजेपी क्यों इसमें महत्वपूर्ण भूमिका अदा कर रही। फिलहाल मध्य प्रदेश के संदर्भ में इतना ही। ये पांच कारण थे। आपको ये कार्यक्रम कैसा लगा जरूर बताइए, लाइक शेयर और कमेंट जरूर करिए, सब्सक्राइब भी करिए। बहुत शुक्रिया।